अस्सलाम वालेकुम, welcome back to my channel. This is me Hina Asif. I hope आप सब लोग बिल्कुल ठीक ठाक होंगे। अगर आप लोग बिगनर्स हैं और आप लोग को glitters की एप्लीकेशन करने में थोड़ी प्रॉब्लम होती है या आपको नहीं मालूम कि Chunky glitter किस तरीके से अप्लाई की जाते हैं और डस्ट glitter को किस तरीके से अप्लाई करना चाहिए, वीडियो को एंड तक देखना है, बिल्कुल स्किप नहीं करना है। चैनल पर नहीं है तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो को अभी के अभी लाइक एंड शेयर कर दीजिए। आज की वीडियो में कंप्लीट डिटेल के साथ मैं बताऊंगी glitters को किस तरीके से अप्लाई करना चाहिए, कौन सा तरीका है जिसको अप्लाई करने के बाद आपके glitters झड़ेंगे नहीं, उतरेंगे नहीं और ना ही आपकी आईलिड के ऊपर क्रीज लाइन पड़ेगी। तो चलिए आज की वीडियो को स्टार्ट करते हैं और सीखते हैं glitters को अप्लाई करने का प्रोफेशनल तरीका। यहाँ पर मैंने अपने पास Chunky glitter भी रखे हैं, मैंने यहाँ पर बारीक वाले glitter भी रखे हैं। ग्लू ली है मैंने Musfirah Cosmetics की। यहाँ पर मैं हाथ के ऊपर अप्लाई करके दिखा रही हूँ। आप लोगों को एज इट इज़ मेथड अपनी आइज़ के ऊपर करना है। अगर आप डायरेक्ट अपने आईलिड के ऊपर glitter अप्लाई करें तो इस तरीके से ग्लू को लगाना है। लगाने के बाद थर्टी सेकंड का स्टे देना है। बिल्कुल गीली ग्लू के ऊपर आपको glitter नहीं लगाना है। थर्टी सेकंड के बाद आपका ग्लू थोड़ा सा सेमी ड्राई हो जाएगा। उसके बाद इस तरीके से फिंगर में आपको glitters लेने हैं और टैप टैप करके आपको अपने आईलिड के ऊपर अप्लाई कर देना है। आपको बिल्कुल जैसे फिंगर से हम रब करते हैं ना, इस तरीके से glitters नहीं लगाने हैं। ग्लू गीली नहीं होनी चाहिए, सेमी ड्राई ग्लू होनी चाहिए। इस तरीके से आप अप्लाई करेंगे तो आपके glitters बहुत अच्छे लगेंगे। अगर आपको और मज़ीद अच्छी पिगमेंट देनी है अपने glitters की तो उससे पहले नीचे आप लोगों को शिमर आई शेड यूज़ करना होगा। शिमर आई शेडो को अप्लाई करने के बाद जब हम glitter लगाते हैं तो उनकी पिगमेंट अलग हो जाती है। सेम यही पर्पल glitter मैं अब आपको शिमर आई शेडो के ऊपर लगाकर दिखाऊंगी। Musfirah Cosmetics का मैंने शिमर आई शेडो अप्लाई किया है, फिंगर के साथ अप्लाई किया करें। शिमर आई शेडो की जो पिगमेंट होती है बहुत ज़बरदस्त निकल कर आती है ब्लेंड होने के बाद। यहाँ पर मैंने शिमर आई शेडो अप्लाई कर लिया है। सेम मेथड करूँगी, बिल्कुल एक ड्रॉप मैं यहाँ पर ग्लू का लूँगी। बहुत भर भर के ग्लू नहीं लगाना है, बहुत कम क्वान्टिटी लेनी है आपको ग्लू की। और इस तरीके से टैप टैप करके ग्लू को अप्लाई कर देना। आपको लगे कि ग्लू थोड़ा ज़्यादा हो गया तो उसको आप लोग कम कर दीजिए दूसरी फिंगर के साथ। अब इसी शिमर आई शेडो के ऊपर मैंने वही वाला glitter अप्लाई किया है। दोनों glitters की एप्लीकेशन करके दिखा दी है, डिफरेंस आप लोग को नज़र आ रहा होगा। इसी तरीके से आपको glitters की एप्लीकेशन करनी है। अगर आप लोग बिगनर्स हैं बिल्कुल परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। बारीक वाले glitter यूज़ कर रहे हैं या आप लोग Chunky glitter यूज़ करें, आपको सेम यही मेथड रखना है। अगर आप डायरेक्ट आइज़ के ऊपर glitter अप्लाई करेंगे तो आपको किस तरीके से लगाना है, इसी तरीके से ग्लू लेनी है बहुत कम क्वांटिटी के अंदर। इसको अपने आईलिड के ऊपर फिंगर से ही फैला लीजिए अच्छी तरीके से। ब्रश यूज़ करती हो तो आप ब्रश के साथ अप्लाई कर लो और फिर इसको थर्टी सेकेंड का मस्ट स्टे देना है, गीले ग्लू के ऊपर नहीं लगाना है। और glitter हमेशा फिंगर के साथ अप्लाई किया करें। मैं ज़्यादातर glitters अपने फिंगर के साथ ही अप्लाई करती हूँ, उससे बहुत अच्छे तरीके से अप्लाई हो जाते हैं और गिरते नहीं है, झड़ते नहीं है। अगर इस मेथड के साथ आप लोग glitter अप्लाई करोगे तो आपके आई के ऊपर कभी क्रीज लाइन भी नहीं पड़ेगी और आपके glitter अच्छे से स्टक हो जाएंगे। आप लोगों को मैं अभी हैंड के ऊपर अप्लाई करके दिखा रही हूँ, सेम मेथड आपको अपनी आइज़ पे करना है। अब यहाँ पर मैंने दूसरा शेड लिया है, शिमर आई शेडो, ब्राइडल के ऊपर यूज़ किया जाता है बहुत ज़्यादा।
और ब्राइडल को जब भी आप glitter लगाएं तो पहले नीचे शिमर आई शेड आपको लाजमी लगाना है, वेलवेट आई शेड, उसके बाद आप लोगों को glitters की एप्लीकेशन करनी है। डायरेक्ट glitter ब्राइडल के ऊपर नहीं लगाना है। अगर आप कोई अच्छा party makeup कर रहे हो तो उस पर भी डायरेक्ट glitter की एप्लीकेशन को अवॉइड करना है। पहले नीचे शिमर आई शेडो की एप्लीकेशन करनी है, उसके बाद आपको glitters की एप्लीकेशन करनी है। तो यहाँ पे Musfirah Cosmetics के तो glitters सुपर डुपर हैं भाई, और इसके अलावा इनकी जो शिमर आई शेड्स है वो भी बहुत कमाल के पिगमेंट आप लोगों को नज़र आ रही होगी कैमरे में। यहाँ पर मैंने अपने हाथ के ऊपर अप्लाई कर लिया है और इसके ऊपर अब मैं एक ड्रॉप glitter का अप्लाई करूँगी। इसको अच्छे से फैला दूँगी अपने शेड्स के ऊपर और इसको सेमी ड्राई होने दूँगी। इसके बाद मैं गोल्डन कलर का ही glitter इस शिमर आई शेडो के ऊपर अप्लाई करूँगी। लोग बिगनर्स हैं और आप लोगों को नहीं मालूम कि glitters अगर हम ब्राइडल makeup कर रहे हैं तो किस तरीके से लगाना चाहिए, तो भाई ये बेहतरीन तरीका है, प्रोफेशनल तरीका है। आपको इसी तरीके से ब्राइडल के ऊपर लगाना है, ब्राइडल eye makeup के ऊपर। Musfirah Cosmetics का नंबर स्क्रीन पर नज़र आ रहा होगा, नीचे इनके डिस्क्रिप्शन बॉक्स में नंबर भी आपको दे दूंगी। अगर आप लोग बाय करना चाहें तो मेरा कोड यूज़ कीजिए हिना ज़ीरो वन, आपको बहुत अच्छा डिस्काउंट मिलेगा। यहाँ पर देखिए मैंने glitter को अप्लाई कर लिया है, कितना हसीन लुक आया है। तो glitters अप्लाई करना बिल्कुल मुश्किल नहीं, बस आप लोगों को सही तरीका आना चाहिए कि किस तरीके से glitters को अप्लाई एप्लीकेशन करनी चाहिए, किस तरीके से नहीं करनी चाहिए। अच्छा, अब मैं आप लोगों को बताऊंगी three D five D glitters बनाने का तरीका। आजकल बहुत ज़्यादा ट्रेंडिंग में है three D glitters, five D glitters. अगर आप लोग के पास नहीं है तो आप किस तरीके से बना सकती हो। किसी भी खाली चीज़ के अंदर आपने थोड़ा सा सीलर अप्लाई करना, सीलर अप्लाई करना है, कह रही हूँ सीलर को लीजिए, डालिए और इसके बाद अगर आप 3d glitter बना रहे हो तो कोई से भी दो तीन कलर के glitters थोड़े थोड़े से लेकर आपको इस सीलर के अंदर अप्लाई कर लेना है। मैंने पहले ग्रीन डाला है, अब मैं रेड डाल रही हूँ। 3d glitter हो गया, 5d glitter हो गया। बिल्कुल भी आप लोगों को कंफ्यूज या परेशान होने की ज़रूरत नहीं कि जी ये तो इतना ट्रेंडिंग पे चल रहा है, हमारे पास तो glitter है नहीं तो अब क्या करें, हम क्या काम नहीं करेंगे। <laughs> ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। आप लोगों के पास अगर कोई चीज़ नहीं है तो उसका तरीका मैं आप लोग को अपनी वीडियो में बताती रहती हूँ। मेरे चैनल को नहीं सब्सक्राइब किया है, नया है तो जल्दी सब्सक्राइब कर लीजिए। मेरी वीडियोस का जाके विजिट कीजिए, वहाँ पे आपको हर एक चीज़ की ट्रिक मिल जाएगी। यहाँ पर मैंने सिल्वर अप्लाई कर लिया है, डाल लिया है। अब मैं यहाँ पे पर्पल डाल रही हूँ। ये चार कलर के मैंने glitters अप्लाई कर लिए हैं, डाल लिए हैं और इनको मैं अच्छे से मिक्स करूँगी। अगर आपके पास कोई क्लाइंट आ जाती है और आपके पास उसके कपड़ों की ड्रेसिंग की मैचिंग के glitter नहीं है और उनको चाहिए कि भाई हमें थ्री डी आई makeup करना है, तो आप लोग फटाफट से उनके ड्रेस के अकॉर्डिंग glitters निकालिए, सिले के अंदर डालो और इस तरीके से उसको मिक्स कर दो। मिक्स करने के बाद अब मैं इसको अप्लाई करके दिखाती हूँ। इसकी पिगमेंट देखना कितनी प्यारी लगेगी। और जब ये आई makeup के ऊपर यूज़ की जाता है ना ये वाला glitter, तो हमारा आई makeup इतना हसीन लगता है ना कि बस ना पूछें। <laughs> मैं तो ये चीज़ें करती रहती हूँ, इसलिए आप लोगों के साथ शेयर कर रही हूँ। तो यहाँ पर मैंने इसको अप्लाई कर लिया। अप्लाई करने के बाद लुक आप लोग देखें कितना खूबसूरत लग रहा है। ये फोर डी, फोर डी मैंने, क्योंकि मैंने फोर शेड्स डाले थे इसके अंदर glitters के कलर्स। तो यहाँ पर आपको अगर फाइव डी बनाने तो आप पाँच कलर डाल लीजिए, जितने दिल चाहे आप glitter डाल के अपने मर्ज़ी के पसंद के मुताबिक glitters को तैयार कर सकते हो।
तो जी ये था glitter बनाने का तरीका। I hope आप लोगों को ज़रूर समझ में आया होगा। Glitters को अप्लाई करके भी मैंने आपको दिखा दिया कि इस डायरेक्ट glitter किस तरीके से लगने के बाद दिखाई देते हैं, वेलवेट शेड के साथ आप लगाओगे तो कैसे लगेंगे। Chunky glitter भी लगाने का यही तरीका होता है भाई, इसी तरीके से आपको ग्लू लगानी है, इसी तरीके से थर्टी सेकंड का स्टे देना है और उसके बाद फिंगर के साथ आपको Chunky glitters को अप्लाई कर देना है। बिल्कुल परेशान होने की जरूरत नहीं कि भाई Chunky glitter हमसे नहीं रुकते टिकते, तो भाई बिल्कुल भी नहीं, इस तरीके से करोगे तो सब कुछ आपका परफेक्ट रहेगा। कैसी लगी मेरी वीडियो कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। टेक केयर, अल्लाह।